गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिबरेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। आज मैं बात करूंगा gall bladder stones के COMPLICATIONS के बारे में। ये बात बिल्कुल सही है कि gall bladder stones is a very very common problem. अगर हम नॉर्दर्न इंडिया को देखें तो gall bladder stone is a very common problem and gall bladder stone जो है वो आसानी से डिसअपियर नहीं होते and surgery possibly is the only option जो आपको कराने की जरूरत पड़ती है। तो आज मैं गॉल स्टोन्स के COMPLICATIONS के बारे में बात करूंगा, इसे जरा आप ध्यान से देखिए। नाउ ये बिल्कुल फैक्ट है कि जब भी gall bladder में स्टोन होगा वो पेन लेके आता है। जो पेन आता है gall bladder stone में, इसे कॉम्प्लिकेशन नहीं माना जाता है। ये तो gall bladder stone का सिम्टम है, ये कॉम्प्लिकेशन तो है नहीं। जो gall bladder stone का पेन आएगा वो वास्तव में इधर आएगा, यानी एपिगैस्ट्रियम में आएगा जहां मेरा हाथ रखा हुआ है। मोस्टली जो पेन है वो नाइट में आता है, यानी आपने खाना खाया, आप सोए, उसके एक से डेढ़ घंटे के बाद आएगा। मोस्टली ये जो पेन आता है जब रात में आपने हैवी फैटी मील लिया, वो यूजुअली प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर है, उसके बाद इस तरह का दर्द आएगा। जो दर्द आएगा मोस्टली यहां से उठेगा और पीछे की तरफ रेडिएट होगा, सीधे बैकबोन में जाएगा। ये इसका कैरेक्टर है। जब भी ये पेन होगा ये ऊपर की तरफ चढ़ने की कोशिश करेगा और वॉमिटिंग लाएगा, ये इसका I mean character है, एसोसिएशन है। एंड ये दर्द यूजुअली इतना तेज होता है कि बाय एंड लार्ज बिना इंजेक्शन के जाता नहीं है, इसको पेन किलर के लिए इंजेक्शन की जरूरत पड़ती है। ये बिल्कुल फैक्ट है gall bladder stone के बारे में। तो gall bladder stone का जो पेन है ये कॉम्प्लिकेशन नहीं है, ये इसका सिम्टम है। इस चीज को, इस सच्चाई को आपको समझने की जरूरत है। नाउ रिस्क फैक्टर जो है जिसके चलते गॉल स्टोन बनते हैं, उस पर एक नजर डालिए। ज्यादा कॉमन ये फीमेल्स में है, ये बात बिल्कुल सही है। जो भी लोग ऐसे फैटी हैं या जिनका वजन ज्यादा है, ओबेसिटी है, बीएमआई ज्यादा है, उनमें ये ज्यादा है। जहां फैमिली हिस्ट्री है कि मदर को भी गॉल स्टोन था तो डॉटर को भी होने का डर रहेगा, ये बिल्कुल सच्चाई है। जैसे जैसे एज बढ़ती है जो gall bladder stone है उसके होने की रिस्क बढ़ती चली जाती है। तो usually by the age of 40, 45, 50, 55 जो gall bladder stone है उसकी संभावना बढ़ जाती है। अगर आपको कोई हीमोलिटिक एनीमिया है, जैसे सिकल सेल एनीमिया है, स्फेरोसाइटोसिस है, थैलेसीमिया है, तो जब भी हीमोलिटिक एनीमिया होगा तो एक लो ग्रेड जॉन्डिस रहती है एंड हमेशा जो gall bladder stone है उसके बनने की संभावना बढ़ती है।
वैसे ही लिवर की कुछ डिजीजेस हैं, जैसे लिवर सिरोसिस है। अगर लिवर सिरोसिस है तो gall bladder stone की संभावना बढ़ जाएगी। इसके अलावा जब आप वजन कम करने के लिए सीवियर डाइटिंग करते हैं तो सडनली gall bladder stone बनने की जो संभावना है वो हमेशा बढ़ जाती है। नाउ अगर gall bladder stone है तो देयर आर सर्टेन COMPLICATIONS जो आपकी जानकारी में होने चाहिए। Number one is the acute cholecystitis, जो gall bladder के इंफ्लेमेशन के लिए कहा जाता है। Number two is the jaundice, जो gall bladder, gallbladder stone अगर स्लिप हो गया बाइल डक्ट में तो सीबीडी स्टोन के चलते हो जाता है। एक्यूट कोलेंजाइटिस, जो आपकी बाइल डक्ट है उसमें इंफेक्शन के चलते हो जाती है। एक्यूट पेनक्रियाटाइटिस, जो वास्तव में gall bladder stone अगर स्लिप हुआ तो उसके चलते पेनक्रियाज में इंफ्लेमेशन हो जाता है। एंड कभी-कभी बहुत सारी स्टडीज ऐसा कहती हैं कि gall bladder stone ही अल्टीमेटली gall bladder cancer का जनक होता है। ऐसे ही गॉल स्टोन के चलते कभी-कभी इंटेस्टीन में गॉल स्टोन आईलियस डेवलप हो जाता है। But these top four complications like acute cholecystitis, jaundice, cholangitis and pancreatitis, they are the most common complications. इनके बारे में एक-एक करके बात करेंगे in short. In the sense कि जो एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस है, जैसा मैंने कहा, ये gall bladder के इंफ्लेमेशन के लिए कहा जाता है। ये क्यों डेवलप होती है? gall bladder में जो स्टोन है वो उचक कर जाता है और gall bladder का मुंह है उसमें जो डक्ट होती है, जिसे सिस्टिक डक्ट कहते हैं, उसको जाके ब्लॉक कर देता है। ये जो ब्लॉक है, चाहे वो टेम्परेरी हो चाहे परमानेंट हो, जैसे ही ये ब्लॉक होगा, जो बाइल है gall bladder के अंदर वो धीरे-धीरे उसकी अमाउंट बढ़ने लगेगी, बढ़ने लगेगी तो gall bladder डिस्टेंड होने लगेगा। और gall bladder जैसे ही डिस्टेंड होगा और बाइल उसके अंदर भरा हुआ है वो बाहर निकल नहीं पा रहा है, तो उसमें इंफेक्शंस डेवलप होंगे और इंफेक्शंस डेवलप होंगे तो इंफ्लेमेशन आ जाएगा। एंड जो इस तरह का इंफेक्शन इंफ्लेमेशन डेवलप होता है, क्योंकि सिस्टिक डक्ट ब्लॉक हो गई है, जैसा आपको फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है, इसे कहते हैं एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस। ये वास्तव में मेडिकल टर्म है। तो जो मेडिकल टर्म है for inflammation is acute cholecystitis. जब भी एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस होगी, दर्द यही होगा जहां मेरा हाथ रखा हुआ है। दर्द हमेशा ऊपर की तरफ आने की कोशिश करेगा, दर्द पीछे की तरफ जाने की कोशिश करेगा। जो रूटीन जो पेन होता है gall bladder stone का, जिसे आप बिलियरी कोलिक समझते हैं, वो शॉर्ट टाइम पेन है। लेकिन कोलिसिस्टाइटिस का जो पेन होगा ये कंटिन्यूअस होगा एंड बाय एंड लार्ज पांच घंटे या उससे ज्यादा चलेगा। अगर कोई भी दर्द gall bladder stone का है इस एरिया में एंड पांच घंटे या उससे ज्यादा चल रहा है, इसका मतलब यह है कि सिंपल बिलियरी कोलिक नहीं है या सिंपल gall bladder का स्टोन का पेन नहीं है, ये वास्तव में gall bladder में इंफेक्शन हो गया है एंड कोलिसिस्टाइटिस हो गई है, उसका पेन है, इसलिए इसको नजरअंदाज करने की जरूरत नहीं है। नाउ कोलिसिस्टाइटिस होगी तो फीवर आएगा, फीवर के साथ ठंड लगेगी। तो chills and rigors they are usually commonly associated with acute cholecystitis. जो हार्ट रेट है वो ऊपर की तरफ जाएगी, यानी रैपिड हार्ट रेट आपको डेवलप हो जाएगी। इसके अलावा ऐसा माना जाता है कि अगर 10 लोगों को कोलिसिस्टाइटिस हो तो उसमें से एक ऐसा होगा जिसको हल्का सा जॉन्डिस भी डेवलप हो जाएगी because of cholecystitis. Now cholecystitis अगर हुई तो ट्रीट कैसे होती है, उसको इलाज कैसे होता है? अगर एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस हुई तो फर्स्ट जो ट्रीटमेंट की लाइन है वास्तव में इंफेक्शन को कंट्रोल करने के लिए एंटीबायोटिक ही यूज किए जाते हैं। अगर एंटीबायोटिक यूज हुए, पेन किलर यूज हुए, कुछ इंट्रावीनस फ्लूइड यूज हुआ और उसके चलते आपके gall bladder का इंफेक्शन धीरे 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 सबसाइड हो जाता है, तो फिर सर्जन डिसाइड करता है कि आपको later on gall bladder stone के परमानेंट ट्रीटमेंट के लिए gall bladder को निकलवाने की जरूरत है, जो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के द्वारा या की होल सर्जरी के द्वारा पॉसिबल हो पाएगा after some gap, maybe 3 weeks, 4 weeks, 5 weeks, 6 weeks, ये सर्जन डिसाइड करेगा। तो अगर अटैक आया, एंटीबायोटिक से सबसाइड करिए और इंटर के इंटरवल के बाद एक इलेक्ट्रोकोलिसिस्टेक्टमी कराइए, इलेक्ट्रोकोलिसिस्टेक्टमी, और ये लेप्रोस्कोपिकली हो जाएगी। This is the first line जो हमेशा एडॉप्ट होती है। लेकिन कभी-कभी एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस सिर्फ दवाइयों से कंट्रोल ही नहीं होती, नहीं कंट्रोल होती है तो gall bladder का जो ऑपरेशन है एज इमरजेंसी करने की जरूरत पड़ती है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसमें हमेशा इसका रिस्क ज्यादा होता है कि it may not subside and आपको ओपन सर्जरी की जरूरत पड़ सकती है। अगर ये सबसाइड नहीं होता है तो हो सकता है कि लेप्रोस्कोपिक सर्जरी से काम न चले एंड आपको ओपन सर्जरी कराने की जरूरत पड़े। नाउ जो एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस है, it is not that simple. कभी-कभी इसमें कॉम्प्लिकेशंस डेवलप हो जाते हैं, इन द सेंस कि जो gall bladder में इंफेक्शन है उसमें पस पड़ सकती है। अगर उसमें पस पड़ गई तो इसे कहते हैं एम्पाइमा gall bladder. अगर एम्पाइमा gall bladder डेवलप हो गया, ये इमरजेंसी है। एंटीबायोटिक अकेले हो सकता है कि आपकी मदद न कर पाए और जो gall bladder में पस है उसको निकालने की जरूरत पड़े। तो एम्पाइमा को जब भी हम ट्रीट करते हैं तो हमारे सामने दो ऑप्शन होते हैं। नंबर वन कि सबसे पहले हम यहां से एक ट्यूब लगा के gall bladder के अंदर की पस को बाहर निकालें एंड जो ऑपरेशन है उसको बाद में करें, या स्ट्रेट ओपन सर्जरी करें एंड gall bladder को बाहर निकालें। That is the direct treatment. तो इसलिए जो एम्पाइमा है ये एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस का कॉम्प्लिकेशन है और उसको ट्रीट करने के लिए यही दो रास्ते हैं। एंटीबायोटिक चाहिए, जो gall bladder है उसका ड्रेनेज चाहिए, और नहीं है तो स्ट्रेट सर्जिकल इंटरवेंशन की जरूरत है। कभी-कभी जो एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस है उसमें हमेशा यह डर रहता है कि gall bladder की जो वाल है वो फट ना जाए, फट जाएगा तो परफोरेशन हो जाएगा। अगर वो फटी और परफोरेशन हुआ तो gall bladder के पूरे के पूरे कंटेंट्स आपके पेट के अंदर फैल जाएंगे। जो gall bladder के अंदर पस है वो पूरे पेट में फैल जाएगी। gall bladder के अंदर जो पित्त या बाइल है वो पूरे पेट में फैल जाएगा। इन पेरिटोनियम में जब जाएगा या पेट में जाएगा तो पेरिटोनाइटिस डेवलप हो जाएगी। ये सीरियस इशू है।
इसके लिए इंट्रावीनस एंटीबायोटिक्स चाहिए। इन सर्जरी को अर्जेंटली करने की जरूरत पड़ती है, इन ये यूजुअली ओपन सर्जरी होती है। तो अगर हम ध्यान से देखें कि gall bladder के स्टोन के चलते जो पेन आता है ये कॉम्प्लिकेशन नहीं है, ये gall bladder stone का सिम्टम है। Gall bladder जो स्टोन्स हैं उसके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन हैं, उसमें से एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस या इन्फ्लेमेशन जो gall bladder का है is the most common complication जो हमारे सामने आता है। जब भी एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस होगी उसको ट्रीट कराने के हमेशा दो तरीके हैं। नंबर वन, एंटीबायोटिक यूज करिए, अटैक को सबसाइड करिए और कुछ इंटरवल तीन चार पांच हफ्ते के बाद अपना gall bladder college I mean laparoscopic cholecystectomy से निकाल के अलग करिए। और अगर एंटीबायोटिक से अटैक सबसाइड नहीं होता है तो इमरजेंसी में सर्जरी कराने की जरूरत पड़ती है, क्योंकि जो एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस है कभी-कभी कॉम्प्लिकेशंस में जाने की ताकत रखती है। अगर gall bladder stones के कॉम्प्लिकेशंस को समझने में यह वीडियो हेल्प करता है, जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.